So hello and welcome back to the Market Greeks everyone. And इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आप Zerodha के प्लेटफॉर्म पर कैसे स्टॉक्स को बाय एंड सेल कर सकते हैं एंड क्या-क्या डिफरेंट फीचर्स जो कि आप जब बाय करने जाते हैं एक डायलॉग बॉक्स, बॉक्स ओपन होता है तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई होती है जो हमें पता नहीं पड़ती कि होती क्या है। तो आज हम सब कुछ देखेंगे। तो सबसे पहले हमें कौन सा भी स्टॉक बाय करना है, सपोज कीजिए आईटीसी बाय करना है, तो आप जो है सिंपल जो भी Zerodha खोलेंगे यहाँ पर जो है आप सर्च कर सकते हैं आईटीसी, ये आ गया आईटीसी, ये बाय और ये सेल, ठीक है। तो मैं बाय पे क्लिक करता हूँ, ये बाय का डायलॉग बॉक्स जो है यहाँ पर आ गया, buy ITC NSE into one quantity, ठीक है। अब सबसे पहले तो आप देखिए ऊपर ही ऊपर जो ये चीज आ रही है, इसको मैं क्लिक करूंगा तो अभी बाय के लिए मैंने ओपन किया है, इसकी जगह सेल पे हो जाएगा और ये वापस बाय पे हो गया। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि ऊपर यहाँ पर दो डिफरेंट डिफरेंट जो है अपने एक्सचेंजेस आ रहे हैं, एनएसई और बीएसई, दोनों पे क्या प्राइस चल रही है वो दिखा रहा है। एनएसई और बीएसई पे दोनों पे ये है, तो आपको कौन से एक्सचेंज पर बाय करना है आप उस हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। हमने भी एनएसई पे किया हुआ है। तो एनएसई में सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पर रेगुलर ऑर्डर्स, ठीक है। तो रेगुलर ऑर्डर्स का मतलब होता है एकदम रेगुलर ऑर्डर्स, ये हमेशा से रहे हैं मार्केट के अंदर, इनके अंदर कोई भी चेंज जो है नहीं आता है, रेगुलर ऑर्डर्स रहते हैं नॉर्मल। अब ये देखिए इंट्राडे एमआईएस, एमआईएस का जो फुल फॉर्म होता है मार्जिनल इंट्राडे स्क्वायर ऑफ, ठीक है। तो ये है हुआ है आपका इंट्राडे, यहाँ पर आपने फिल करनी क्वांटिटी। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि चार ऑप्शंस आ रहे हैं। मार्केट, अगर मैं मार्केट पे क्लिक करता हूँ ना तो देखेंगे यहाँ से प्राइस चली गई। प्राइस चली गई का मतलब ये है अगर मार्केट पे क्लिक करने का कि मैं क्वांटिटी डाल सकता हूँ। अब सिर्फ मैंने क्वांटिटी डाली सपोज कीजिए पांच, और मैं जैसे ही बाई पे क्लिक करूंगा ना तो क्या होगा, जो भी मार्केट में प्राइस चल रही होगी उस प्राइस पे ऑटोमेटिकली स्टॉक बाय हो जाएगा। तो इस मार्केट का मतलब ये होता है। फिर आया लिमिट, तो लिमिट पे क्लिक करते ही आपने देखा होगा यहाँ प्राइस का ऑप्शन आने लग गया। अब मैं बता सकता हूँ मुझे कितने रुपए पे खरीदना है, दो सौ दस पे भी चल रहा है तो मैं यहाँ पर दो सौ नौ डाल के बाय कर सकता हूँ। तो इस केस में क्या होगा कि आपका जो स्टॉक है वो डायरेक्टली बाय नहीं हो पाएगा और आपका जो ऑर्डर है वो वेटिंग के अंदर चला जाएगा, और जब भी प्राइसेस दो सौ दस पर पहुंचती हैं उसके बाद ही जो है ये बाय हो पाएगा, दो सौ नौ पे पहुंचती हैं तभी ये बाय हो पाएगा, ठीक है। तो ये लिमिट का मतलब हो गया, करेक्ट। अब यहाँ पर चौथा ऑप्शन जो आ रहा है वो स्टॉप लॉस लिमिट का आ रहा है। स्टॉप लॉस लिमिट का मतलब ये है कि मैं यहाँ पर जो है अपनी बाई की प्राइस डालूंगा और यहाँ मैं डालूंगा अपना स्टॉप लॉस। सपोज कीजिए मैंने बाई की प्राइस डाली है दो सौ नौ और मैंने स्टॉप लॉस डाला है दो सौ पाँच। तो इसका कहने का मतलब क्या है कि भैया दो सौ नौ पे स्टॉक प्राइस आए तो बाय कर लेना, और बाय होने के बाद अगर स्टॉक प्राइस दो सौ पाँच पे चली जाए तो मेरे से पूछे बिना सेल कर देना, क्योंकि ये मेरा स्टॉप लॉस है, यहाँ पर मैं लॉसेस बुक करूंगा, ठीक है। अब एक और आ रहा है एस एल एम, तो ये है स्टॉप लॉस मार्केट। इसका मतलब ये है कि मैं सिर्फ स्टॉप लॉस की प्राइस डाल सकता हूँ। अभी मार्केट में जो भी प्राइस चल रही है, दो सौ दस प्राइस चल रही है, बाय कर लो, और दो सौ पाँच पे आ जाए तो बेच दो, ठीक है। तो हम इंट्राडे रेगुलर ऑर्डर्स के अंदर सबसे पहले हम एनएसई पे हैं, आईटीसी का स्टॉक बाय कर रहे हैं रेगुलर के अंदर, इंट्राडे में क्वांटिटी पाँच लिया हुआ है, तो मार्केट लेंगे तो जो भी स्टॉक का प्राइस चल रहा होगा उस पर बाय हो जाएगा। लिमिट लेंगे तो हम ये बता सकते हैं कि कितने रुपए पे खरीदना है। स्टॉप लॉस अगर लेकर चलेंगे, एस एल, ये एस एल का मतलब है स्टॉप लॉस लिमिट, तो इसके अंदर क्या है कि मैं बाइंग प्राइस भी बता सकता हूँ और अपना स्टॉप लॉस प्राइस भी बता सकता हूँ। ये S L M stop loss market का मतलब है मैं बाइंग प्राइस नहीं बता सकता पर स्टॉप लॉस प्राइस बता सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे वैलिडिटी के अंदर आ रहा है डे और इमीडिएट और कैंसिल। डे का मतलब ये होता है कि अगर मैंने बाइंग ऑर्डर लगाया है तो पूरे दिन तक ये ऑर्डर वैलिड है। मैंने अगर सपोज कीजिए लिमिट ऑर्डर लगाया 209 पे, ठीक है, मैंने लगाया 209 पे बाय कर लीजिएगा। अब स्टॉक प्राइस 209 पे आई नहीं, अगर प्राइस 209 पे आई नहीं तो पूरे दिन तक तीन बजकर तीस मिनट तक आपका ऑर्डर प्लेस्ड रहेगा। और अगर नहीं आई प्राइस 209 पर पूरे दिन के अंदर तो ये ऑर्डर ऑटोमेटिकली ही कैंसिल हो जाएगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। फिर आता है दूसरा इमीडिएट और कैंसिल। इमीडिएट और कैंसिल का मतलब है कि हैंड टू हैंड मैंने ऑर्डर लगा और बाय कर लो, अगर हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो कैंसिल कर दो मेरा ऑर्डर, ठीक है। तो इमीडिएट और कैंसिल का जो है मतलब ये रह गया। अब क्योंकि हम इंट्राडे के अंदर है, यहाँ पे देखिए मार्जिन दिखा रहा है हमें एक सौ चौदह पॉइंट नाइन फाइव रुपीज का मतलब क्या है कि मुझे दो सौ दस रुपए का स्टॉक बाय करना है, उसके बदले मुझे पैसे एक सौ चौदह रुपए ही देने पड़ेंगे, बाकी के जो मेरे बचे हुए नाइन्टी सिक्स रुपीज हैं वो ब्रोकर देगा और उस पर वो उसका इंटरेस्ट चार्ज करेगा, ठीक है। तो यहाँ तक बात क्लियर है। अब यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है डिस्क्लोज्ड क्वांटिटी, तो इसका मतलब क्या होता है कि मैं चाहूँ तो मैंने अगर ऑर्डर लगाया पांच का और यहाँ पर मैंने लिख दिया एक, ठीक है, डिस्क्लोज्ड ऑर्डर के अंदर मैंने डाल दिया एक, तो इस एक का क्या मतलब है कि मैंने लगाया ऑर्डर पांच का है, पर सामने वाले को हम जाते हैं ना जब स्टॉक को बाय करने के लिए, तो उसके अंदर आ रहा होता है मार्केट ऐप में देखेंगे आपकी यहाँ पर ऑर्डर्स आते रहते हैं बिड और ऑफर के कि बाइंग सेलिंग। तो यहाँ पर जब मेरा ऑर्डर लगेगा ना तो यहाँ पर सिर्फ एक स्टॉक दिखाएगा, जबकि एक्चुअल में मैंने कितना लगाया पांच पर दिखेगा सिर्फ एक। तो इस डिस्क्लोज डिस्क्लोज्ड क्वांटिटी का ये मतलब होता है, ठीक है। अब इंटरडे से हम जो है लॉन्ग टर्म के अंदर जाते हैं, तो लॉन्ग टर्म के अंदर आप देखेंगे कि सारी चीजें सेम है, सिर्फ एक चीज जो अलग आई है वो है GTT, ठीक है। तो GTT का क्या मतलब होता है, गुड टिल ट्रिगर्ड का मतलब क्या है, यहाँ देखिए वैलिडिटी क्या है, डेली या इमीडिएट और कैंसिल। इसका मतलब ये है कि जब तक ट्रिगर ना हो जाए, जब तक ट्रिगर ना हो जाए तब तक जो है मेरे ऑर्डर को कैंसिल नहीं करना है। चाहे दस दिन बाद भी ट्रिगर हो तो दस दिन बाद ट्रिगर हो तब खरीदना, पर तब तक तुम मेरा ऑर्डर रखोगे। GTT गुड टिल ट्रिगर्ड इसका फुल फॉर्म हो गया। और जैसे ही मैं देखिए लॉन्ग टर्म के अंदर आया, सीएनसी का मतलब होता है cash and carry, long term में आया, देखिए मार्जिन रिक्वायरमेंट कितनी आ गई 209, क्यों? क्योंकि मैंने लिमिट लगा रखी 209। ये मैं इसको मार्केट कर दूंगा तो मार्जिन रिक्वायरमेंट 210.05 आ गई, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे आगे कवर ऑर्डर्स, ठीक है। तो कवर ऑर्डर्स के अंदर आप देखोगे मार्केट की जगह मैंने लगा दिया लिमिट, तो इस ऑर्डर के अंदर, कवर ऑर्डर के अंदर स्टॉप लॉस डालना कंपलसरी होता है, ठीक है। स्टॉप लॉस डालना जो है कंपलसरी होता है। वह रेगुलर ऑर्डर्स के अंदर क्या था, ऑप्शन था कि स्टॉप लॉस डालना है तो डालो, नहीं डालना तो मत डालो। पर यहाँ पर क्या है, स्टॉप लॉस डालना कंपलसरी, स्टॉप लॉस तो डालना ही पड़ेगा, ठीक है। और देखोगे आप एक चीज और डिफरेंस नोटिस करना कि रेगुलर के अंदर जब मैं बाय कर रहा था तो आ, मेरे को जो मार्जिन रिक्वायरमेंट्स रहेगी ना यहाँ पर, वो थोड़ी सी कम हो जाएगी कवर ऑर्डर्स के अंदर। उसके पीछे रीजन क्या है, रेगुलर के अंदर जब आप स्टॉप लॉस लगाओगे ना तो वो स्टॉप लॉस आप बाद में कैंसिल कर सकते हो। मैंने बाय कर लिया, अब 205 पर स्टॉक प्राइस जा रही है और आपको लग रहा है नहीं यार मेरा स्टॉप लॉस जो रिवाइज्ड स्टॉप लॉस 203 है, मेरा तो रिवाइज्ड स्टॉप लॉस 203 है, 205 नहीं है। तो रेगुलर ऑर्डर के अंदर लगाए हुए स्टॉप लॉस को मॉडिफाई कर सकते हो, उस ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हो। यहाँ लगाए हुए स्टॉप लॉस को चेंज नहीं कर सकते मेरे भाई। इस वजह से इसकी जो मार्जिन रिक्वायरमेंट्स रहती है वो कम रहती है, क्योंकि ब्रोकर को श्योरिटी कि भाई ये बाद में पलटेगा नहीं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर मार्जिन रिक्वायरमेंट जनरली कम रहती है। तो अभी ये दिखा नहीं रहा आईटीसी के अंदर, पर अगर आप बड़ा ऑर्डर लगाओगे, ऑप्शंस के अंदर जाओगे, तो वहां पर इसके अंदर जो मार्जिन रिक्वायरमेंट्स रहती है वो कम रहती है, मार्जिन कम मांगेगा आपसे। फिर आ गया AMO, आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स का सीधा सा मतलब होता है मार्केट बंद होने के बाद साढ़े तीन बजे के बाद भी आप ऑर्डर लगा सकते हो। तो आपने तब आप ऑर्डर प्लेस कर दो अपना, जैसे ही कल मॉर्निंग के अंदर मार्केट खुलेगा, आपने जो भी कंडीशंस यहाँ पर फिल करी है वो कंडीशन देखिए सारी सेम की सेम है, जो रेगुलर के अंदर थी सारी सेम है, वो कंडीशन जैसे फुलफिल होती है और आपका जो है ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा और आप स्टॉक को बाय कर लोगे। तो आई होप सारे जितने भी पॉइंट्स थे सब कुछ आपको क्लियरली समझ में आ गए। नहीं आए तो कमेंट करके बता देना, मैं आपको रिप्लाई करके सही से एक्सप्लेन कर दूंगा। So thank you so much for watching this video everyone. I hope you like the content. Please press the like button, share this video and do not forget to subscribe our channel. Thank you so much.